अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब लोग खैरियत से होंगे। तो आज वीडियो हम बात करेंगे लिनक्स web hosting और विंडोज़ web hosting, जिस, जिसे आप GUI web hosting के नाम से भी जाना जाता है। तो सबसे पहले हम आपको यहाँ पे बेसिक कंसेप्ट बता देते हैं जो कि आजकल चला आ रहा है। GUI में आप समझ रहे होते हैं कि सी पैनल आपको देखने को मिल जाता है और लिनक्स में आप समझ रहे होते हैं कि आपने कमांड लाइन में एंटर करके कमांड्स उसे मैनेज करना है, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लिनक्स में आपको दो तरह की hosting देखने को मिल जाती है, ग्राफिकली यानी GUI वाली भी आपको देखने को मिल जाती है सी पैनल के साथ, और एक आपको कमांड लाइन वाली भी देखने को मिल जाती है जहाँ पे आप कमांड लिखने के बाद PHP my admin और इसके साथ साथ फाइल विजिला को अटैच करने के बाद आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप GUI की बात करें तो वहाँ पर आपको सी पैनल देखने को मिल जाता है। ये hosting कंपनी के ऊपर डिपेंड करता है वो आपको कौन सी hosting दे रही है लिनक्स वाली web hosting में। तो यहाँ पे काफ़ी सारी टाइप्स आ जाती है web hosting में भी, शेयर्ड hosting आ जाती है, cloud hosting आ जाता है, dedicated server भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। सेम टू सेम कैटेगरी जो है वो GUI वाली hosting में भी होती है, जिसे आप विंडोज़ hosting का नाम दिया जाता है, उसमें भी यही कैटेगरीज आपको web hosting में देखने को मिल जाती है। अब यहाँ पे डिफरेंस क्या है, अगर दोनों तरफ GUI वाली hosting आपको यानी सी पैनल वाली hosting देखने को मिल सकती है, तो डिफरेंस कहाँ पे आता है? डिफरेंस आता है लिमिटेड और अनलिमिटेड में। अगर आप लिनक्स वाली hosting देखें तो वहाँ पे अनलिमिटेड वाले प्लान्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर आप GUI वाली hosting देखें तो वहाँ पे लिमिटेड प्लान आपको देखने को मिल जाते हैं। अगर आप वहाँ पे अनलिमिटेड लिखा होगा तो दोनों तरफ फेयर यूजेस पॉलिसी को भी अप्लाई किया जाता है। एक तो लिनक्स में आ जाता है प्योर अनलिमिटेड बैंडविड्थ और प्योर स्टोरेज के साथ आपको प्लान देखने को मिल जाता है। लेकिन कुछ प्लान ऐसे भी होते हैं जो कि वर्डप्रेस के लिए बनाए जाते हैं, जिसे अनलिमिटेड का नाम दिया जाता है, लेकिन उसमें फेयर यूजेस पॉलिसी का इस्तेमाल किया जाता है। अब फेयर यूजेस पॉलिसी क्या होती है, ये मैं ओवरव्यू आपको दे देता हूँ। फेयर यूजेस पॉलिसी का मतलब होता है आप मैक्सिमम कितनी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कितनी स्टोरेज आप मैक्सिमम कितनी स्टोरेज आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कई hosting प्लान्स के अंदर सौ जी बी होता है, दो सौ, पाँच सौ, इस तरह कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। तो मैक्सिमम जो होता है सौ, दो सौ, पाँच सौ, आठ सौ, वन टी बी या सौ जी बी तक यहाँ पे ये लिमिटेड होता है। और इसके साथ साथ बैंडविड्थ भी इसी तरह डिवाइड की जाती है कैटेगरीज के अंदर। वो आप प्लान के हिसाब से वहाँ पे लिखा होता है कितनी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लिनक्स के अंदर आपको अनलिमिटेड देखने को मिल जाती है, लेकिन बाज़ औक़ात क्या होता है, अगर आप web hosting के जो hosting कंपनी है उसकी वेबसाइट पर जाएंगे तो वहाँ पे अनलिमिटेड लिखा होगा, लेकिन जब आप उसे पूछेंगे कि इसमें फेयर यूजेस पॉलिसी अप्लाई होती है या नहीं, तो वो कई प्लान्स में अप्लाई होती है। लेकिन कुछ प्लान ऐसे भी होते हैं जो कि प्योरली अनलिमिटेड होते हैं लिनक्स के अंदर, तो वो कंपनी से आपको चैट करने के बाद पता चलेगा कि इस पर फेयर यूजेस पॉलिसी का इस्तेमाल होता है या नहीं होता। इसकी सिंपल मिसाल यहाँ पे आ जाती है कि जब आप इंटरनेट का कनेक्शन लगवाते हैं जो अनलिमिटेड कहा जाता है आपको, वो अनलिमिटेड नहीं होता। अगर आपने घर में किसी भी कंपनी का प्लान लगाया हुआ है, दो एम बी, चार एम बी, छः एम बी, वो आपके मुताबिक आपने लगवाया है, अनलिमिटेड उन्होंने आपको बताया होगा, लेकिन वहाँ पे फेयर यूजेस पॉलिसी का इस्तेमाल किया जाता है, जहाँ पे नौ सौ जी बी डाटा आपको दिया जाता है जो कि अनलिमिटेड आपको कहा जाता है। लेकिन ये उस बुनियाद पर होता है कि नौ सौ जी बी डाटा पूरे महीने में अगर आप नॉर्मल यूज़र हो तो वो आपसे ख़त्म नहीं होगा। अगर आपने डाउनलोडिंग अपलोडिंग मुसलसल करनी है तो वो फिर नौ सौ जी बी इस्तेमाल हो जाता है। तो इसी तरह होता है कि यूज़र को देखा जाता है कि ये मुकम्मल इस्तेमाल कर सकता है या नहीं। अगर वो मुकम्मल उसके रिसोर्सेज इस्तेमाल नहीं कर सकता तो उसे अनलिमिटेड का नाम दे दिया जाता है। कुछ जो प्लान्स होते हैं वो प्योर अनलिमिटेड होते हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको पता चल गया होगा कि लिनक्स और web hosting जो होती है और उसके साथ साथ विंडोज़ web hosting में क्या फ़र्क है। और जो जी यू आई वाली hosting होती है उसमें आपको प्लान्स देखने को मिल जाते हैं, क्योंकि वहाँ पे काफ़ी सारे एक्स्ट्रा चार्जेस देने पड़ते हैं, जैसा कि लाइसेंस फ़ीस होती है। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें होती है, क्योंकि ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस होता है तो वहाँ पे रिसोर्सेज भी ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं, तो उसकी फ़ीस वगैरह मिलाकर वो महंगी पड़ जाती है। लिनक्स वाली hosting जो होती है वो आपको सस्ती पड़ जाती है। लिनक्स वाली में अनलिमिटेड प्लान अवेलेबल होते हैं। अगर आप विंडोज़ वाली यानी जियो वाली वाली में देखेंगे तो वहाँ पे प्लान्स ज़्यादा महंगे होते हैं। तो ये फ़र्क था। इसके साथ साथ अगर आप देखना चाहते हैं कि web hosting जो मैं एप्लीकेशन या वेबसाइट बना रहा हूँ उसके लिए कैपेबल है या नहीं है, तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, उस पर एक वीडियो बनाऊँगा। आपको कौन से रिसोर्सेज देखने पड़ते हैं जब आप वेब होस्ट करते हैं किसी भी hosting के ऊपर, लिनक्स हो या windows hosting हो या जी यू आई वाली जिसे आप कहते हैं, कोई भी हो, तो वो आपको कौन से रिसोर्सेज देखने पड़ते हैं, रैम कितने जी बी होनी चाहिए और सी पी यू कोर कितने होना चाहिए और जो स्पीड होती है वो कितने जी बी होनी चाहिए। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक कीजिएगा, नीचे कमेंट कीजिएगा और HiTechUmair यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगली वीडियो में फिर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज़।